Oppo A eighty three, A thirty one, A fifty three और ए फिफ्टी फोर, ये चार स्मार्टफोन ऐसे हैं जिनके बारे में आज के इस वीडियो में बात होगी और इनके मोबाइल में लगे हुए पिन पैटर्न, password, पिन और साथ में फिंगरप्रिंट को भी हम यहाँ पे reset करने का जेन्युइन मेथड आपको सिखाएंगे, जहाँ से आप अपने हैंडसेट को अनलॉक तो कर ही पाएंगे, साथ में आपका कोई भी डेटा लॉस नहीं होगा और आप अपने स्मार्टफोन को इजीली एक्सेस कर पाएंगे, वो भी reset करके और उसे अनलॉक करके। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आप बिना computer, बिना हार्ड reset का इस्तेमाल किए कैसे अपने लॉक हुए ओप्पो के स्मार्टफोन को आप इजीली रिकवर कर सकते हैं, reset कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पे शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले दोस्तों, यदि आपको हमारे वीडियो से कुछ भी हेल्प मिलता है तो कम से कम हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जिसकी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो चलिए आज के इस वीडियो को बिना समय गंवाए यहीं पे शुरू करते हैं और देखते हैं कि आप अपने स्मार्टफोन को किस तरह से इजीली आप reset कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पे शुरू कर देते हैं। जैस-, जैसा कि फ्रेंड्स आपने इस वीडियो के थंबनेल को तो देखा था, जहां पे हमने बात किया था कि यदि आपके पास Oppo A eighty three, A thirty one, A fifty three और ए फिफ्टी फोर स्मार्टफोन है और वो बाय चांस आपसे लॉक हो चुका है, तो उसे हम किस तरह से रिकवर कर सकते हैं, reset कर सकते हैं, या फिर कहने का मतलब कि आप उसे किस तरह से अनलॉक कर सकते हैं। तो चलिए बताते हैं आपको स्टेप बाय स्टेप, और आप इसी मेथड को इस्तेमाल करके ओप्पो के किसी भी स्मार्टफोन को आप इजीली अनलॉक कर सकते हैं, वो भी बिना computer और बिना उसके डेटा को लॉस किए बगैर। तो चलिए बताते हैं आपको स्टेप बाय स्टेप। अब आप दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं ये इसका लॉकिंग इंटरफेस है, जहाँ पे हमसे password मांगा जा रहा है, लेकिन आपको password याद नहीं है तो उस केस में आपको जाना है नीचे इमरजेंसी कॉल पे और इसे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। आपका इमरजेंसी कॉल्स ओनली का ऑप्शन आ जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे हमें जो पहला स्टेप लेना है वो है आपके सेटिंग में जाना है और वहाँ जाके आपके हैंडसेट के डेवलपर ऑप्शन को एक्टिवेट करना है। लेकिन आप कहेंगे हम तो सेटिंग में जा नहीं सकते, फ़ोन लॉक है, तो उस केस में दोस्तों हम यहाँ से एक कोड डालेंगे और उसको कमांड देंगे ताकि हमारा बिना सेटिंग में गए डेवलपर ऑप्शन एक्टिवेट हो जाए। तो उसके लिए हम जो यहाँ पे कोड डालेंगे उसे आप देख लें। सेम आपको इसी तरह का कोड अपने स्मार्टफोन में इंटर आपको करना है। सॉरी, और दोस्तों आप जो सामने में जो कोड देख रहे हैं ये है मा-, अ, डेवलपर ऑप्शन एक्टिवेशन कोड, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, और सेम आपको यही कोड अपने स्मार्टफोन में इंटर करना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है कि इस नंबर पे आपको सेवन टाइम्स कॉल करना है। जैसे ही आप कॉल करेंगे आपको एक ओके का मैसेज आएगा, आपको इसे भी यहाँ पे क्लिक कर देना है। सेम आपको सेवन टाइम करना है, थ्री फोर फाइव सिक्स, और फाइनली हमने सेवन टाइम्स इस ऑप्श-, अ, इस प्रोसेस को कर लिया। बैकग्राउंड में हमारा डेवलपर ऑप्शन एक्टिवेट हो चुका है। अब हमें जो अगला स्टेप लेना है वो है मास्टर अनलॉकिंग मोड का इस्तेमाल करना, यानी कि गूगल एफ आर पी कोड का इस्तेमाल करना, जो कि आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं। सॉरी, and hash. दोस्तों अभी जो आप कोड देख रहे हैं ये है गूगल एफआरपी कोड, जो कि आपको गूगल की तरफ से आता है और ये हर महीने चेंज होता है। यदि आपका ये कोड काम नहीं करेगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कमेंट जरूर करके बताएं कि आपके पास कौन सा महीने का आ, कौन सा स्मार्टफोन है और आप किस महीने में इस मेथड को अप्लाई कर रहे हैं। फिलहाल दोस्तों आपको इस नंबर पर एक बार कॉल करना है और यहाँ पे जो ओके आएगा आपको यहाँ पे इसे ओके क्लिक नहीं करना है, आपको सीधे यहाँ पे इसके होम स्क्रीन को यहाँ पे ऐसे जो आप देख रहे हैं इसे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा यह स्मार्टफोन सक्सेसफुली अनलॉक हो चुका है, वो भी बिना computer बिना हार्ड Reset मारे हुए। आपका स्मार्टफोन अभी तक अनलॉक नहीं हुआ, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कमेंट करें और बताएं कि आपके पास कौन सा स्मार्टफोन है और आप किस महीने में उसे अप्लाई कर रहे हैं।